कलेक्ट्रेट स्थित एनआईसी सभागार में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की गई। इस दौरान DIG Home Guard संजीव कुमार शुक्ला ने उनतीस जिले के मंडलीय अधिकारी और जिला कमांडेंट को 15 अगस्त को धूमधाम से मनाए जाने के लिए कहा। इस दौरान होमगार्ड से संबंधित समस्याओं पर भी विचार विमर्श किया गया। राष्ट्रीय पर्व स्वतंत्रता दिवस की तैयारियां हर महकमे में हो रही हैं। पुलिस के साथ DIG Home Guard संजीव कुमार शुक्ला ने मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान मंडलीय अधिकारी और जिला कमांडेंट को भवनों पर तिरंगा लाइटिंग कराने के आदेश दिए हैं। DIG Home Guard संजीव कुमार शुक्ला ने उनतालीस जिलों के अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विभाग की समस्याओं के बारे में जानकारी ली। इसके साथ ही दिशा निर्देश भी दिए।
की पूर्व संध्या पे ही हम लोग तैयारियों के लिए शासन के जो दिए गए निर्देश हैं, उसको कैसे हम लोग राष्ट्रीय पर्व को कितने समारोह पूर्वक मनाए जाने की एक समीक्षा बैठक आज हम लोगों ने की थी, जिसमें हमारे पश्चिमी परिक्षेत्र के 26 जिले और 13 जिले बुंदेलखंड परिक्षेत्र के उन जिलों के सभी अधिकारियों के साथ हम लोगों ने चर्चा की है और कैसे हम लोग इस राष्ट्रीय पर्व को, स्वतंत्रता अपने दिवस को किस तरह समारोह पूर्वक मनाएं, इसके बारे में समीक्षा की है।
मंडलीय अधिकारी और जिला कमांडेंट्स ने मृतक आश्रित में मिलने वाली नौकरी के बारे में डीआईजी को अवगत कराया। कई ऐसे मामले सामने आए कि मृतक की पत्नी और भाई दोनों ही होमगार्ड में नौकरी के लिए दावा कर रहे हैं। विकलांग होमगार्ड की समस्याएं भी अधिकारियों ने डीआईजी को बताई। बरेली मंडल में मां बेटी होमगार्ड हैं। प्रमाण पत्रों की जांच करने पर उम्र में सिर्फ पाँच साल का अंतर पाया गया। अब इस तरह की कारस्तानी को लेकर गहनता से जांच पड़ताल की जा रही है।
साथ ही हम लोग के होमगार्ड्स के विभाग के जो प्रकरण हैं, जिसमें हमारे जो मृतक आश्रित, हमारे जो मृतक होमगार्ड हो जाते हैं, उनके आश्रितों के समायोजन को सर्वोच्च प्राथमिकता है शासन की, सरकार की और हमारे मुख्यालय की। उनके निर्देशों के अनुरूप कैसे शीघ्र उसको संपन्न करा दें, इसके बारे में हम लोगों ने एक विस्तार से चर्चा की थी।
कलेक्ट्रेट स्थित एनआईसी में हुई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान उनतालीस जिलों के जिला और मंडलीय कमांडेंट ने बैठक की। लोकसभा, विधानसभा और निकाय चुनाव का अभी तक भुगतान नहीं हुआ है। 2019 में हुए लोकसभा चुनाव का भुगतान अभी तक लंबित है। डीआईजी ने भुगतान कराने का आश्वासन दिया है। DIG Home Guard ने हर समस्या के समाधान का आश्वासन भी दिया। SEA News के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।